गालो फ्रेंज़, आज फिर एक नया वीडियो के साथ हाजर हूँ यह वीडियो सिर्फ एक आथार ओपरेटर के लिए है इसको इसको इनएक्टिव या सेस्पेन किया जा रहा है तो इसका वज़ए क्या है वज़ए इसमें देखिए यह October महिना का है, यह देखिए, October, October 2019, मैंने यह बंदे का नाम और इसका enrollment code, sorry, enrollment agency का code मैंने सब बंद कर दिया है, इसमें क्या-क्या गलती होता है हम लोग का, अंजाने में हम सब जान पूछ के तो नहीं करता है, फिर भी अंजाने में हो जाता है, लेगन अकर आप जो limit cross करने स आपका गलती, आपका ID inactive हो जाएगा, इसमें चार किस्म का error होता है, इसमें, एक है BE2 है, एक है DE है, एक है DOE1, DOE2, जाता से ज़्यादा आपमी BE2 का, इसमें किसी ने भी गलती नहीं किया है, देखिए, सिर्फ एक आत्मी ने गलती किया है, देखिए, सिर्फ एक आत्मी एक पार किया वो भी, तो इसके लिए तो कोई बात ने, लेकिन जो इसमें देखिए, लेकिन इसका error देखिए, DOE2 का, कितना जाता से ज़्यादा operators, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा गलती हो जाता है, जान पूछ के तो नहीं करता है, फिर भी हो जाता है, देखिए, तो पहले इसका देखेगा, इसका first one, what is that, BE2, इसका मतलब क्या है, error, यह Biometric Error 2 है, यह देखे, BE2, इसका error क्या है, जो operators लोग, Biometric Exception का जो data capture करता है, फोतो, या अगर जो resident का, अंगोली ठिक नहीं है, या आग ठिक नहीं है, ऐसा होने से, इसको साफ, बहुती साफ तरीका से दिखाना जाए, अगर उसका अंगोली नहीं होने से, अंगोली नहीं है, फोतो में, बहुती साफ तरीका से, उसको खीस के दिखाना जाए, वरना इसका error होगा, इसका reject भी होगा, उसका उपर में आपको, क्या होगा, इसमें लिखे, दिखे, अगर एक महिना में 30 से ज्यादा ऐसा गलती करने से क्या होगा आपका जो ऑपरेटर का आईडी है एक साल के लिए उसको सस्पेंड या इडिक्टिफ किया जाएगा मतलब एक साल के लिए आप अथार एंड्रोल्मेंट करने के लिए नहीं सखीगा तो इसी तरह इसमें बहुत ही है अभी दिखादा हूँ यह वला सब आत्मी भी यहाँ जाता से जाता इधर गलती क्या है इसमें भी है एक है दो है इसका छोड़ो इसमें एक लास्त one, what is that , that is DOE2 यह क्या है Oneаешь, Yui, in mayhem, एक अदमी ने थर्दीन टैम्स गया,कि Si Si Musais ने toated 32 IQ, एक अदमी ने डिकिए, एक अदमी ने नो बार दीन बार जिर स्विस्षी तू टैम्स गया एक आधिन थी में. एक ओपरेटर ने फी।टी टैम्स गया तो इसका अभी बन हो गया है। एक साल के लिए उसका आईडी सस्पेंड करती है अभी तो एक साल के बाद ही आधार का काम करने के लिए सेगी है ये बंदा तो DOE2 का मतलब क्या होता है? एक आधार ओपरेटर का जिम्मे तरह क्या होता है? बंदा है डोकुमेंट को अच्छी तरह से चेक करने का तो इसमें देखिए इसका मतलब क्या है? DOE2 का मतलब क्या है? एक साफ नहीं होने से इसको अपलिड मत करो इनमेले डोकुमेंट मत अबड़ोड करो suppose expiry हो गया है किसी का ID card का तो इसका भी upload मत करो IT proof का जगा में सिर्फ IT proof का document से scan करके upload करना पड़ेगा इसका भी जो IT proof में जो लिखा है साफ तरिखा से दिखना चाहिए अगर आप गलती करने से क्या होगा देखिए इसमें एक packet में 25 रुपी काट चाहिए आपका और एक महिना में आपका ये गलती 30 से ज्यादा होने से क्या होगा इसमें भी आपका operator ID एक साल के लिए suspend हो जाएगा एक्टिफ हो जाएगा मतलब आप आथार का काम एक साल के लिए करने के लिए नहीं से क्या है इसी तरह इसमें बहुत ही सब explain करने से बहुत ही वाक लगी है इसलिए मैंने ये जो भी है मैंने दिखाया आपको ये फाइल दो फाइल है सब मैंने ये दो का फाइल का link description में दे दिया है उतर से download करके खुद परके समझ लो तो आज के लिए इतना है तो इसमें सब explain करने से जाता ताइम लगी है तो मैंने ये दो फाइल दिस्क्रिप्शन में link दे दिया है तो आज के लिए इतना है thank you thank you for watching